जब आप अपने दोस्त को साला बोलते हैं तो वो हंस देता है। जब आप अपनी गर्लफ्रेंड के सामने उसके भाई को साला बोलते हैं तो गर्लफ्रेंड शर्मा जाती है। और जब आप भीड़ में किसी को साला बोल देते हैं तो आपको पकड़ के कूट देता है। जब आपके पिताजी आपको थप्पड़ लगाते हैं तो आपको सुधारना चाहते हैं। जब आपके टीचर आपको थप्पड़ मारते हैं तो आपको सिखाना चाहते हैं। लेकिन जब कोई भीड़ में अनजाना आदमी आपको थप्पड़ मारता है तो आपको कूट ही रहा है। क्यों किसी अनजान आदमी को साला बोल देते हो? कूटेगा ही। साला वर्ड या थप्पड़ एक्शन का मतलब उसके पीछे छुपे हुए मकसद से बदल जाता है। किसी काम के पीछे, किसी शब्द के पीछे क्या इरादा है, क्या intent है, ये जानना ज़रूरी होता है। इसीलिए पिछले कुछ सालों में सर्च इंजन्स ने सर्च किए जा रहे keywords के पीछे का मकसद, उसके intent को समझने की कोशिशें करना शुरू कर दिया और हम एस के लिए keyword research के वक्त keyword intent को देखना ज़रूरी हो गया। बट keyword intent कोई आज की ईजाद की हुई कॉन्सेप्ट नहीं है। फिर आज मैं इसे अचानक से क्यों उठा रहा हूँ? वेल, Google ने थर्टीथ मार्च 2022 को कुछ ऐसा अनाउंस किया जो इस keyword intent को जानना, समझना और अपने SEO वर्कफ्लो में यूज़ करना इसे बेहद ज़रूरी बना देता है। यह अनाउंसमेंट क्या है, यही है आज के वीडियो का topic. Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net और इस चैनल पर हम SEO, digital marketing और सोशल मीडिया के मुश्किल टॉपिक्स को आसान लहजे में समझाने की, बताने की कोशिश करते हैं। रिलैक्स, आपको सब्सक्राइब बटन ढूंढने की ज़रूरत नहीं है और आपके लिए लाइक्स का टारगेट भी पूरा करने की कोई मजबूरी नहीं है। जस्ट अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट और जो भी आपके थॉट्स इस टॉपिक पर हैं, आइडियाज़ हैं, क्वेश्चंस हैं, कमेंट सेक्शन में बताइए ताकि बाकी लोग भी आपके इनपुट से सीख सकें। आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर हैं Notix.
Thanks Notix for sponsoring this video. Notix एक पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जो आपको अपनी वेबसाइट के विजिटर्स को री इंगेज करने की फैसिलिटी देती है। आप अपनी ऑडियंस को जियो टारगेट कर सकते हैं, डिवाइस टारगेट कर सकते हैं, कैंपेन सेगमेंट बनाकर टारगेट कर सकते हैं। तो नोटिक्स को यूज़ करके आप अपने ऑफर, डील्स और नॉर्मल नोटिफिकेशंस को भेज सकते हैं। Link is in description. And yes, Notix का एक फ्री प्लान है, पेड प्लान है और एक मोनेटाइज प्लान भी है जो आपको अपने ट्रैफिक को मोनेटाइज करने का फीचर भी देता है। So go check it out, link is in description.
Thirty March 2022 को Google ने अपने ब्लॉग पर एक आर्टिकल पब्लिश किया। इस ब्लॉग को पांडु नायक ने लिखा है, जो google search के वाइस प्रेसिडेंट हैं। पांडु नायक को हमने पिछले दो google search ऑन इवेंट्स में कवर किया है, उन्हें उसमें फीचर किया है। इन वीडियोस के लिंक्स अभी आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहे होंगे और नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे। सो, इस आर्टिकल में पांडु नायक ने MUM, MUM और BERT, BERT के google search में नए इंप्लीमेंटेशन के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। MUM और BERT को भी हम दो अलग-अलग वीडियोस में कवर कर चुके हैं, जिनके लिंक्स आपको you know ऊपर नीचे दोनों जगह मिलेंगे। I know इस तरह से वीडियो के बीच में थोड़ा सा वीडियो का लोकेशन बताने में रिदम टूट जाता है, बट इन वीडियोस को देखना आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप इस पूरे सिनेरियो को, इस कंप्लीट सीन को समझ सकें।
इस आर्टिकल में MUM और BERT के तीन इंप्लीमेंटेशन के बारे में बातें की गई हैं। नंबर एक, कैसे google search आपको सही search results सही टाइम पर देता है, चाहे आप सही वर्ड्स को ना भी यूज़ करें। नंबर दो, कैसे google search results में शॉकिंग, एडल्ट, रेशियल और एब्यूसिव कंटेंट को आने से रोकता है। और नंबर तीन, कैसे गूगल स्पैम को डिटेक्ट करके search results में आने से रोकता है। इन तीनों माइलस्टोन्स को अचीव करने में गूगल एआई और एमएल बेस्ड MUM और BERT सिस्टम्स को यूज़ करता है और इनके बारे में डिटेल आपको हमारे इन वीडियोस में मिल जाएगी। बट इस आर्टिकल का एक खास पार्ट मुझे इंटरेस्टिंग लगा। इस आर्टिकल की बीसवीं लाइन कहती है कि MUM can better understand the intent behind people's question to detect when a person is in need, which helps us more reliably show trustworthy and actionable information at the right time. मतलब कि MUM को use करके गूगल लोगों के सर्च किए जा रहे keywords के पीछे के मकसद को, उसकी intent को और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ सकता है, ताकि सही टाइम पर सही रिजल्ट दिखा सके। यह अनाउंसमेंट छोटा सा है, लेकिन इसका असर बड़ा होगा, क्योंकि गूगल keywords को सिर्फ वर्ड्स की तरह नहीं समझेगा, बल्कि उसके मीनिंग के बेस पर search results को शो करेगा। एज ए यूज़र आपको बेहतर search results दिखाई देंगे, लेकिन एक वेबसाइट ओनर के तौर पर, एक एसईओ के तौर पर आपकी वेबसाइट का ट्रैफिक घटेगा या बढ़ेगा, ये डिपेंड करता है आपकी एसईओ स्ट्रैटेजी पर। अगर आप लगातार अच्छा, यूनिक और यूजफुल कंटेंट लिख रहे हैं तो आपका ट्रैफिक जरूर बढ़ने वाला है। गूगल इस चेंज को आने वाले कुछ ही हफ्तों में रोल आउट करना शुरू कर देगा एंड इस आर्टिकल में ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं लिखा है, बट ये चेंज सभी लैंग्वेज में रोल आउट होगा because MUM एक क्रॉस लैंग्वेज मॉडल है। नाउ अगर आपने अभी तक keyword intent पर काम नहीं किया है तो आपको दूसरा वीडियो ढूंढने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज के वीडियो के इस दूसरे हिस्से में हम keyword intent को ही डिस्कस करेंगे। keyword intent यानी कि किसी कीवर्ड को सर्च करने का रीजन क्या है। जब आप best hair salon near me search करते हैं तो आपका पर्पस क्या होता है? आसपास के बढ़िया से हेयर सैलॉन में जाकर हेयर कट लेना या फिर hair salon near me phrase का ट्रांसलेशन ढूंढना। You know the answer. जब आप फेसबुक सर्च करते हैं सिर्फ, तो आपका पर्पस क्या होता है? फेसबुक डॉट कॉम पर जाना या फिर फेसबुक वेबसाइट बनाने का ट्यूटोरियल देखना। ऑब्वियसली इंसानों के लिए इस सवाल का जो आंसर है वो बड़ा सिंपल है, लेकिन कंप्यूटर सिस्टम्स के लिए वर्ड्स के पीछे छुपे हुए मीनिंग को समझना मुश्किल होता है। इसीलिए हम एसईओ में keywords को तीन इंटेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं। नंबर वन इंफॉर्मेशनल, नंबर दो नेविगेशनल और नंबर तीन कॉमर्शियल। इंफॉर्मेशनल keywords वो keywords होते हैं जिनके जरिए यूजर कुछ जानना चाहता है। किसी कीवर्ड का मतलब किसी चीज को पकाने की रेसिपी या उसे हजम करने का घरेलू नुस्खा। जो भी कीवर्ड किसी इंफॉर्मेशन को ढूंढ रहे हैं वो इंफॉर्मेशनल intent के अंदर आ जाएंगे। नेविगेशनल intent वाले keywords वो हैं जो किसी वेबसाइट तक पहुंचने में मदद करते हैं। हम गूगल पर इस कदर डिपेंड हो चुके हैं कि किसी वेबसाइट का फुल यूआरएल कभी याद ही नहीं रखते हैं। नव भारत टाइम्स की वेबसाइट का यूआरएल क्या है याद कौन रखता है? गूगल कर लो। पैन कार्ड में चेंज करवाना है, आईटी डिपार्टमेंट की वेबसाइट कौन याद रखता है? गूगल कर लो। बट जब भी आप किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी डिपार्टमेंट या किसी बिजनेस के नाम को सर्च करते हैं और गूगल आपको उसी डिपार्टमेंट या उसी कंपनी की एग्जैक्ट वेबसाइट को दे देता है, तो उन दोनों के बीच में गूगल को काफ़ी काम करना पड़ता है और इस तरह की सर्चेस को नेविगेशनल सर्च कहा जाता है। इसी तरह के keywords का जो intent होता है वो नेविगेशन होता है। कई बार जो स्मॉल न्यूज़ साइट्स होती हैं वो अपने टारगेट keywords में टाइम्स ऑफ इंडिया या किसी बड़े न्यूज़ साइट को एज इट इज रख लेते हैं बिना ये सोचे कि वो जिस कीवर्ड को टारगेट कर रहे हैं वो इंफॉर्मेशनल है ही नहीं, उसके लिए रैंक करना सिर्फ मुश्किल ही नहीं है, बेकार है। जो टाइम्स ऑफ इंडिया की साइट पर जाना चाहता है वो आपकी साइट पर क्लिक नहीं करेगा, चाहे वो कितना भी अच्छा रैंक कर रहा हो। थर्ड intent है कमर्शियल। किसी चीज़ को, किसी प्रोडक्ट या सर्विस को परचेज करने से रिलेटेड कोई भी सर्च कमर्शियल intent के अंदर आती है। लोकल एसईओ रिलेटेड सर्चेज, फलाना ढिमाका, नियर मी, इस टाइप की सर्चेज भी कमर्शियल intent के अंदर आती हैं। बाय, कूपन, शिपिंग, इस तरह के keywords जिस भी कीवर्ड के अंदर ऐड हो जाते हैं वो कमर्शियल हो जाता है। इस कमर्शियल intent को भी कई लोग ट्रांजैक्शनल और कमर्शियल के बीच में डिवाइड कर लेते हैं, बट ये सिर्फ स्टेज का डिफरेंस है। लाइक जब आप किसी प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए रिसर्च कर रहे हैं, like best refrigerator in one lakh rupees, तो ये कमर्शियल intent वाला कीवर्ड है। बट जब आप इस रिसर्च के बाद एक पर्टिकुलर मॉडल डिसाइड कर लेते हैं, like something like Samsung smart refrigerator model 2022, और इस पर्टिकुलर मॉडल के ऊपर डील देख रहे हैं या इसको परचेज करने की साइट ढूंढ रहे हैं, तो ये ट्रांजैक्शनल intent हो जाता है, बिकॉज नाउ आप ट्रांजैक्शन करने के लिए एकदम रेडी हैं। सो ट्रांजैक्शनल intent भी कमर्शियल intent का ही पार्ट है, कच्चे और पक्के का डिफरेंस है बस। कीवर्ड के intent को आप एनालाइज करके बेकार keywords के ऊपर अपना टाइम और एनर्जी दोनों वेस्ट करने से बचा सकते हैं। लाइक अगर आपकी वेबसाइट एक ई कॉमर्स साइट है तो आप इंफॉर्मेशनल keywords पर टारगेट करके रिजल्ट्स नहीं निकाल सकते हैं, राइट। कमर्शियल intent keywords को हाई intent कीवर्ड भी कहा जाता है बिकॉज वो प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करते हैं। They make sale, they make money, they generate revenue. आज keyword intent को निकालने के लिए कई सारे टूल्स अवेलेबल हैं। सेमब्रश और एचरेफ्स दोनों ही पॉपुलर टूल्स कीवर्ड के intent को सर्च करने से रिलेटेड फीचर्स आपको देते हैं। ज़रूरत है आपको इन फीचर्स को सही से यूज़ करने की। अपने पेज को देखिए, सोचिए कि आपको किस तरह के intent को टारगेट करना है, और जब आप keyword research कर लें तो अपने keywords को इन intent के बेस पर चेक ज़रूर करिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप जिन keywords को सेल जनरेट करने के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं, वो नेविगेशनल या इंफॉर्मेशनल हो। आने वाले वीडियोस में हम keyword research के ऊपर एक नए टूल को भी देखेंगे जो काफ़ी यूनिक इंसाइट्स आपको दे सकता है। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari dot net and I will see you next time. Take care.